Hello friends, welcome back to Dev digital classes. आज भी हम लोग देखेंगे सामान्य विज्ञान में कुछ वन लाइनर क्वेश्चन जो कि आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए देखिए, पहला क्वेश्चन है कि एक नक्षत्र का रंग निर्भर करता है, तो इसका आंसर है उसके पृष्ठीय ताप पर। अगला क्वेश्चन है, साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है या कम, तो याद रखना है अधिक। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, अस्थाई चुंबक बनाते हैं, तो अस्थाई चुंबक बनाते हैं इस्पात से। अगला क्वेश्चन है कि अस्थाई चुंबक बनाते हैं, तो अस्थाई चुंबक बनाते हैं नर्म लोहा से, सॉफ्ट आयरन से। ठीक है, उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, घरों में दी जाने वाली विद्युत धारा की आवृत्ति होती है, तो आंसर है फिफ्टी हर्ट्ज। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे अधिक समस्थानिक वाला तत्व है, तो सबसे अधिक समस्थानिक वाला तत्व है पोलोनियम, इसके कुल 27 आइसोटोप्स है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, सिरके का पीएच मान होता है, तो सिरके का पीएच मान होता है 2.4 से 3.4 तक। अगला क्वेश्चन है कि रॉकेट ईंधन को कहते हैं, तो रॉकेट ईंधन को कहते हैं प्रणोदक। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, पेट्रोल की खोज सबसे पहले की थी, पेट्रोल की खोज सबसे पहले की थी कर्नल ड्रेक ने। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, रोल्ड गोल्ड का संगठन है, तो रोल्ड गोल्ड का संगठन है तांबा और एल्यूमिनियम। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, सामान्य उर्वरकों में जिन तीन तत्वों की सबसे अधिक आवश्यकता होती है वे है नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विषैली गैस जिसका प्रयोग द्वितीय विश्व युद्ध में रासायनिक हथियार के रूप में किया गया था, तो वो क्या था, तो आंसर है ल्यूसाइट्स। अगला क्वेश्चन है, पोटास एलम, पोटास एलम का उपयोग किया जाता है, तो पोटास एलम का उपयोग किया जाता है जल के शुद्ध, जल के शुद्ध करने में। ठीक है, और देखिए क्या है कि औषधि निर्माण में, रक्त का, रक्त का बहना रोकने में। अगला क्वेश्चन है, लौंग के तेल का प्रमुख घटक है, तो लौंग के तेल का प्रमुख घटक है यूरेनॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हींग एवं तारपीन का तेल है, तो हींग एवं तारपीन का तेल क्या है, तो वो है रेजिन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, फास्फोरस हाइड्राइड को कहा जाता है, तो फास्फोरस हाइड्राइड को फास्फीन कहा जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, सेब का खाने योग्य भाग है, तो सेब का खाने योग्य भाग है पुष्पासन। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, फ्लोरिजेंस, फ्लोरिजेंस क्या है, तो यह पत्ती में बनता है, इसे फूल को खिलाने वाला हार्मोन भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, नारियल का खाने योग्य भाग है, तो नारियल का खाने योग्य भाग है भ्रूणपोष। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, कोढ़ की बीमारी होती है, तो कोढ़ की बीमारी किसके कारण होती है? माइकोबैक्टीरियम लेप्री जीवाणु से, जो तंत्रिका तंत्र और त्वचा को प्रभावित करती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टीएनजी एक विस्फोटक पदार्थ है जिसका पूरा नाम है, इसका पूरा नाम है ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मेंढक के, मेंढक के हृदय में कितने भाग होते हैं? तो मेंढक के हृदय में तीन भाग होते हैं, तीन चैम्बर होते हैं, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक पिको सेकेंड बराबर होता है, तो एक पिको सेकेंड बराबर होता है टेन पर पावर माइनस ट्वेल्व सेकेंड के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोलक का आवर्तकाल निर्भर नहीं करता है, तो लोलक का आवर्तकाल उसके द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंसू में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो आंसू में लाइसोजाइम एंजाइम पाया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन है पीएच का निर्धारण किसने किया? तो पीएच का निर्धारण किया है सोरेनसन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक किलोवाट घंटा बराबर होता है, तो एक किलोवाट घंटा जो है three point six into ten पर पावर सिक्स जूल के इक्वल होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हेवी स्पार अयस्क है, तो हेवी स्पार अयस्क है किसका? बेरियम का, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मछली के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं? तो मछली के हृदय में दो प्रकोष्ठ होते हैं, यानी कि दो चेम्बर होते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सी फोर्टीन यानी कि कार्बन चौदह समस्थानिक की खोज किसने की थी? तो इसकी खोज की थी एफ किल्बी ने। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोगों ने देखा टोटल थर्टी क्वेश्चन। इसके बाद और भी क्वेश्चन को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.